नए साल में टेक्नोलॉजी की दुनिया में काफ़ी बड़े चेंजेस आने वाले हैं। फ़ोन में आपको नए और एडवांस फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। अफोर्डेबल 5G phones भी आएंगे और साथ ही 5G roll out भी पॉसिबली नेक्स्ट ईयर हो ही जाएगा। तो आज के इस टेक टॉक वीडियो में मैं आपसे 2021 में टेक्नोलॉजी की दुनिया में होने वाले बड़े चेंजेस की ही बात करूंगा और बताऊंगा कि इस नए साल से आप क्या नया एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले मोबाइल वर्ल्ड में जो मेजर इवेंट जैन फेब में होगा वो होगा सैमसंग का गैलेक्सी इवेंट। इसमें Samsung S21, S21 Plus और S21 Ultra Launch करेगा। कई चैलेंजेस भी होंगे यहाँ पर सैमसंग के सामने, लाइक नए फोन्स ओल्ड S20 series के फ़ोन से अलग कैसे दिखें। तो इस बार आपको कुछ मेजर चेंजेस यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। सबसे मेजर इंप्रूवमेंट जो सैमसंग को करना होगा वो है अपनी वन UI में। पहले काफ़ी रिफ्रेशिंग यूआई लगता था, लेकिन अब it's getting a bit boring. S10 हो, S20 हो, Note 10 हो या फिर Note 20, they all look alike UI wise and they need improvement. S20 series के बाद मार्च अप्रैल में OnePlus 9, OnePlus 9 Pro Launch होंगे। Eight was a great phone, I would say कि 2020 का बेस्ट एंड्रॉयड फ़ोन था। सो OnePlus के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा कि वो कैसे प्रीमियम सेगमेंट में अपनी स्पेस जो है जगह बचा पाएगा। I am not expecting much from the 9 Pro cause flagship segment में OnePlus का रिकॉर्ड कुछ ज़्यादा खास नहीं रहा है। So all focus would be on the OnePlus 9। और हाँ, OnePlus Nord का सक्सेसर भी आएगा, तो mid range users should also wait for that. और इसी बीच मार्च अप्रैल में इंडिया में 5G Spectrum का Auction भी होगा। काफ़ी वक्त से डिले हो रहा था, पहले कोविड की वजह से, फिर कंपनियों की आपस में कुछ बात थी वो नहीं बनी उसकी वजह से, बट होपफुली मार्च अप्रैल में Auction will take place. जैसे ही यहाँ पर 5G Spectrum का Auction होगा वैसे ही अफोर्डेबल 5G phones को भी आप मार्केट में देखना शुरू कर देंगे। Redmi हो, Realme हो, Vivo, Oppo, सबके सब सस्ते 5G phones लेकर आ सकते हैं टू गेन अटेंशन। सो अगर आपको फ़ोन की इमीडिएट रिक्वायरमेंट नहीं है, फ़ोन लेने जा रहे थे आप, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अभी तीन चार महीने वेट करें, आपको सस्ते 5G phones मिल जाएंगे और आपका पैसा भी बचेगा। और साथ ही फर्स्ट हाफ में ही जियो अपने एंड्रॉयड फ़ोन्स को भी लेकर आ सकता है। जियो ने गूगल के साथ एंड्रॉयड फ़ोन्स बनाने के लिए पिछले साल पार्टनरशिप की थी और ये फ़ोन्स आपको जून से पहले देखने को मिल जाएंगे। जियो के साथ साथ एयरटेल और वी आई भी अफोर्डेबल 4G phones launch कर सकते हैं to attract 35 crore 2G customers. जी हाँ, देश में अभी भी करीब 35 करोड़ लोग 2G network पर हैं और जियो, एयरटेल और वी आई इनके हाथ में अपने अपने 4G phones देना चाहते हैं to increase their customer base. जुलाई और अगस्त के ही around according to report Jio 5G services roll out करना शुरू कर सकता है। सब तक 5G पहुंचने में तो काफी वक्त लगेगा, बट इसकी शुरुआत जुलाई अगस्त से हो सकती है। इसके बाद Note 21 series Samsung launch करेगा और यहां पर भी सैमसंग के लिए वही चैलेंजेस होंगे जो S21 series में है कि अब इसके बाद क्या इन फोन्स में सैमसंग क्या नया लेकर आएगा जो नोट 20 में नहीं था। That will be a major challenge. And of course you will be getting the iPhone 13 later in the year. इस बार आपको आईफोन में हाई रिफ्रेशिंग रेट डिस्प्ले मिल सकती है जो इस साल आईफोन में नहीं मिली थी, और साथ ही नॉच का जो साइज़ है वो भी एप्पल अपने आईफोन्स में कम कर सकता है। तो ये थे कुछ मेजर टेक अपडेट्स जो आपको इस साल देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा आपको नए फोल्डेबल फोन्स भी देखने को मिलेंगे। कैमरा और एआई और गेमिंग चिपसेट पर भी काफ़ी काम हो रहा है जो आपको अभी आगे देखने को मिलेगा, जिससे आपके फ़ोन की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएगी। आज के लिए इस टेक टॉक वीडियो में इतना ही। ऐसी ही और दूसरी इंटरेस्टिंग टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए आप देखते रहे टेक टॉक।